Hello and welcome to Video Guru. स्वागत है आपका वीडियो गुरु के इस खास सेशन में, जहाँ पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं पॉलीगन से रिलेटेड कुछ मिसलेनियस प्रॉब्लम्स। तो पॉलीगन टॉपिक आप खुद रियलाइज करो भाई, एग्जाम में जो उस पर बहुत कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चंस नहीं बनाए जाते, जिस लेवल तक बनाए जाते हैं उस लेवल तक का डिस्कशन हम आपके सामने करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। और जो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है उसमें बताया गया कि एक कोई भी आपका पॉलीगन है जिसमें नंबर ऑफ डायगोनल्स बताई गई हैं 44 और आपसे नंबर ऑफ साइड्स पूछा है। बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है, आपको बस आप देखो तो नंबर ऑफ डायगोनल्स जो हम लोग देते हैं, नंबर ऑफ डायगोनल्स की वैल्यू वो एन बाई टू और एन माइनस थ्री होती है, जहां पे ये एन जो रिप्रेजेंट कर रहा है वो नंबर ऑफ साइड्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, जिसकी वैल्यू क्वेश्चन ने बता दी है 44 के बराबर। अब जब इसको आप सिंप्लीफाई करोगे तो n into n minus three अगर चेक करें तो ये वैल्यू हमारी आ रही है 88 के बराबर। अब मैंने आपको इसमें ऑप्शन नहीं दिया है, वरना आप क्वेश्चन में देखो ऑप्शन, ऑप्शन पे जो भी एन की वैल्यू आप रखो सेटिस्फाई कर रही हो वो आप वहां पे पुट कर सकते हो, या फिर ऑप्शन की भी जरूरत नहीं है, आप यहीं पे भी देख सकते हैं। 88 के फैक्टर जरा बताओ भाई, दो नंबर को मल्टीप्लाई करके आपको 88 मिल रहा है, 88 मिल रहा है, ठीक है। तो 88 के दो ऐसे फैक्टर आप निकालेंगे जो कि मतलब एक दूसरे से, एक दूसरे के तीन का डिफरेंस हो, थ्री का डिफरेंस हो। तो भाई 88 के फैक्टर के नाम पे भी भाई 11 और 8 निकल के आ रहा है। तो अब जरा चेक करिए, एन की वैल्यू अगर 11 रखेंगे तो एन माइनस थ्री आपको 8 मिल रहा है। इसका मतलब जो नंबर ऑफ साइड्स निकल के आ गई वो कितनी आ गई हमारी 11। ये हमारा करेक्ट आंसर रहा। क्लियर है? इस तरीके से हम लोग सिंप्लीफाई करते हैं, छोटे छोटे क्वेश्चन आपके फ्रेम किए जाते हैं। बात करें अगर इस क्वेश्चन की तो आपके सामने कहा जा रहा है the difference between an exterior angle of n minus one sided regular polygon. मतलब यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो साइड है पॉलीगन की, जो आपकी साइड है उसमें एन माइनस वन साइड है और जो दूसरा पॉलीगन है उसमें एन प्लस टू साइड है। क्लियर? अब ये अलग अलग नंबर ऑफ साइड के आपके पॉलीगन है और इसके एक्सटीरियर एंगल का जो डिफरेंस दिया गया वो सिक्स डिग्री के बराबर दिया गया। तो आप जानते हो कि जो एक्सटीरियर एंगल हम लोग देते हैं भाई, ठीक है, अगर हम बात करें एक्सटीरियर एंगल की तो वो हम लोग रिप्रेजेंट किससे करते हैं? एक्सटीरियर एंगल जो होता है वो होता है हमारा 360 and divide by number of sides, यही हम लोग कहते हैं। क्लियर? अब आपको पता है कि एक एक्सटीरियर एंगल जो आपको बताया गया वो है एक में, मतलब एक में एक्सटीरियर एंगल की साइड है एन माइनस वन, ठीक है। हम यहां पे लिखेंगे 360 और डिवाइड बाई एन माइनस वन, ये हमारे पहले वाले पॉलीगन का एक्सटीरियर एंगल हुआ और दूसरे वाले का जो एक्सटीरियर एंगल होगा वो होगा 360 और divide by N plus two, और इसकी वैल्यू क्वेश्चन ने बता दी 6 डिग्री के बराबर, ठीक है। अब यही ओवरऑल यही कहानी, एक्सटीरियर एंगल का डिफरेंस हमारे सामने दिया। अब हमें इसे सिंप्लीफाई करके एन की वैल्यू फाइंड करनी है। तो हम एक काम ये कर सकते हैं भाई, अगर देखो 6 से इसको कैंसिल करोगे तो यहाँ पे भी 60 बचेगा और यहाँ पे भी 60 बचेगा। क्लियर? अब अगर हम 60 कॉमन ले लें तो देखो मुझे बस यहाँ पे इसको सिंप्लीफाई करना है ये दोनों आपके एलसीएम आएँगे, मतलब इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो भाई मल्टीप्लाई करके लिख देते हैं, हम लिखेंगे एन स्क्वायर और फिर कितना होगा, प्लस का टू एन और माइनस का एन, तो टू एन में एन घटाओ तो कितना आएगा, प्लस का एन, और टू और वन मल्टीप्लाई होके माइनस का टू देंगे रिजल्ट, क्लियर इतना। और एन प्लस टू इस साइड या सिक्सटी तो कॉमन ले ही चुके हो, एन प्लस टू इस साइड होगा और फिर माइनस और एन माइनस वन इधर होगा तो माइनस का एन हुआ और प्लस का हो गया वन के बराबर, और ये वैल्यू हमारी वन के बराबर बच गई, क्लियर इतना। थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करते हैं भाई, एन और एन हमारा टर्मिनेट हो जाएगा, टू प्लस वन मिलके हो जाएगा थ्री, सिक्सटी और थ्री मल्टीप्लाई होंगे तो ये होगा हमारा कितना, सिक्सटी और थ्री मल्टीप्लाई होंगे तो वन एट्टी डिग्री के बराबर होगा। अब ये वैल्यू हमारी निकल के आ जाती है N square plus N minus two और इक्वल टू कितने के बराबर भाई, ये वैल्यू इधर जाएगी, ये पूरा पोर्शन इधर जाएगा और हमारा 180 क्या होगा, अगर आप देखें तो ये पूरा पोर्शन उधर जाएगा तो हमारा इस साइड कितना बचेगा, 180 डिग्री के बराबर। तो ये वैल्यू हमारी हो जाएगी 180 डिग्री। 180 और दो ऐड करोगे तो एक सौ बयासी हो जाएगा, मतलब एन स्क्वायर प्लस एन और फिर ये वैल्यू वहाँ मतलब कि 180 इस साइड लेके आ जाओ तो माइनस का 182 हो जाएगा इक्वल टू जीरो के बराबर। एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई, इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को हमें सिंप्लीफाई करना है। 182 के हमें ऐसे फैक्टर चाहिए, 182 के ऐसे फैक्टर चाहिए जिनको हमें ऐड या सब्ट्रैक्ट करने पे कितना मिल जाए, ऐड या सब्ट्रैक्ट करने पे हमें प्लस का वन मिल जाए, ठीक है। इसी तरीके से मुझे सिंप्लीफाई करना है। तो अगर हम यहाँ पे अगर देखें अभी तो 182 के फैक्टर करने अगर हम इसको भाई दो से सिंप्लीफाई करते हैं तो कितना मिलता है 91, क्लियर है 91। अब 91 के फैक्टर की बात करें तो कितना होता है, तेरह गुणे सात होता है इक्यानवे, ठीक है। तो ओवरऑल मुझे कितना मिल गया, 14 एंड 13, 14 और 13 को आपस में मल्टीप्लाई करो तो 182 आ जाएगा। हमने क्या किया अब आपको बता दें, जैसे हमने 182 लिखा था, मेरे सामने क्वेश्चन रटा हुआ नहीं है, हम आपके सामने ही फैक्टर कर रहे हैं। 182 मुझे दिखा तो हम सबसे पहले 182 को दो से डिवाइड करें, मुझे कितना मिल गया 91 के बराबर। 91 को फैक्टराइज किया 13 और 7 में, तो 13 उधर और 7 और 2 मिलके 14, तो 13 और 14 का हमें प्रोडक्ट मिल गया कितने के बराबर, 182 के बराबर। अब जब आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो आपको पता है भाई 182 के फैक्टर कौन कौन से हो गए, 14 हुए और 13 हो गए। मुझे क्या चाहिए, प्लस चाहिए, तो प्लस साइन यहाँ लगाएँगे और माइनस साइन यहाँ लगाएँगे। देखो 14 और 13 मतलब 14 13 घटेगा तो प्लस का 1 मिलेगा, 14 13 मल्टीप्लाई होगा तो माइनस का 182 मिलेगा। अब जब आप वैल्यू लोगे तो यहाँ पे साइन चेंज हो गई, ये वैल्यू माइनस फोर्टीन आएगी और ये वैल्यू हो जाएगी हमारी प्लस थर्टीन। ओवरऑल जो हमारे सामने नंबर ऑफ साइड्स की वैल्यू निकल के आई, एन की वैल्यू जो निकल के आ गई वो आ गई हमारी 13 के बराबर। तो ओवरऑल हम कह सकते हैं जो नंबर ऑफ साइड्स है यहाँ पे वो कितनी है, 13, ठीक है। तो इसमें जो आपके नंबर ऑफ साइड्स थे ओवरऑल इस पॉलीगन में वो थे आपके 13, क्लियर इतना। तो ये क्वेश्चन तो आपने देख लिया पॉलीगन पे हम लोगों ने इस टाइप के क्वेश्चन, इस टाइप के क्वेश्चन काफी प्रैक्टिस कर लिए। लास्ट लेक्चर में भी हम लोगों ने इस टाइप के कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस किए थे और आप यकीन मानिए आपको एग्जाम में क्वेश्चन मिलेगा तो ऐसे ही जो आपको रिलेशन बनते हैं, छोटे छोटे फॉर्मूले होते हैं, इन पे क्वेश्चन आने के बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं, या कहें कि ज़्यादा चांसेस रहते हैं।
बात करते हैं कुछ इससे हटके, कुछ इससे हटके बात करते हैं तो उसमें आपके सामने ये क्वेश्चन रहा, एरिया डिस्ट्रीब्यूशन पे आपके सामने क्वेश्चन पूछा जाता है। कहा गया कि in the given figure, in the given figure आपको बोला गया कि आपको फाइंड करना है area of A B C D E F और area of P Q R S T U. मतलब देखो आप, तो ये जो आपके सामने यहाँ पे पॉइंट्स हैं ये सारे के सारे मिड पॉइंट्स हैं। क्लियर है? आपको मेंशन भले नहीं है लेकिन आपको ये समझना है कि यहाँ पे ये सारे के सारे क्या है, मिड पॉइंट्स। क्लियर? अब ध्यान रखना कि कैसे हम लोग सिंप्लीफाई करते हैं। बेसिक फंडा वही हम लोग जो बेसिक पढ़ रखे हैं ना, पैरेललोग्राम वाला, कि पैरेललोग्राम का एरिया डिस्ट्रीब्यूशन कहता है कैसे होता है। एरिया डिस्ट्रीब्यूशन की एक बार फिर से आपको हम रिमाइंड करा देते हैं छोटी छोटी चीजें। जैसे हम लोगों ने एक चीज ये पढ़ रखी है, यही तीन का यूज सबसे ज्यादा होता है, ध्यान रखिएगा। एक ये कि हमारा अगर कोई पैरेललोग्राम है और पैरेललोग्राम के किसी एक वर्टेक्स से आप मिड पॉइंट्स को मिलाते हो, ध्यान रखना तीन ही बात, जब भी एरिया डिस्ट्रीब्यूशन की बात आती है तो सिर्फ और सिर्फ तीन पॉइंट आपके काम करते हैं। पहला पॉइंट आपका ये है, अगर पूरे पैरेललोग्राम का, पूरे समांतर चतुर्भुज का जो क्षेत्रफल है वो आठ यूनिट है, ठीक है, एट है, तो ये वैल्यू हमारी थ्री होगी, ये वैल्यू हमारी टू होगी, ये वन और ये टू। कैसे याद कैसे रखेंगे भाई, बीच वाला पोर्शन तो थ्री यूनिट निकल गया, अब एक पूरी फुल साइड और एक आधी साइड, अगर ये फुल साइड एक साइड ले रहे हो और एक साइड आधी ले रहे हो तो हमारा वहां पे एरिया कितना होता है टू। यहाँ पे देखो एक पूरी साइड है एक आधी साइड है तो एरिया कितना है टू, और जब दोनों आधी आधी होती है तो वहां पे एरिया होता है वन। इसको इस तरीके से हम याद कर सकते हैं। क्लियर है? अगर ये हमारा पैरेललोग्राम हो गया, ट्रायंगल वाला कहा, ट्रायंगल वाली कहानी आप सारे लोग जानते हो। ट्रायंगल वाली कहानी इस तरीके से होती है भाई। कैसी होती है? अगर हम मिड पॉइंट्स को इस तरीके से मिलाते हैं किसी भी ट्रायंगल में, अगर हम मध्य बिंदुओं को इस तरीके से मिलाते हैं साइड से मिड पॉइंट को, तो वहां पे एरिया हमारा चार बराबर भागों में इस तरीके से बढ़ जाता है। और सिमिलरली अगर हम बात करें, अगर हम पूरे ट्रायंगल, कोई हमारा ट्रायंगल है उसके मिड पॉइंट्स को अगर हम इस तरीके से मिला देते हैं तो उस कंडीशन में पूरा एरिया हमारा छह बराबर भागों में बढ़ता है। ये दो पॉइंट से ही सबसे ज्यादा, दो ये हुआ और एक आपका पैरेललोग्राम। जब एरिया डिस्ट्रीब्यूशन की बात आएगी तो ये तीन आपके बेसिक फंडे होते हैं, इन्हीं का इस्तेमाल हर जगह पे होता है। आइए अब देखो पॉलीगन में भी इसी का इस्तेमाल होगा। कैसे? अब ये आपकी कला है, आप इसको कैसे पकड़ते हो। देखो हम अगर अभी कुछ देर के लिए हम बीच में जो P Q R S T U बन रहा है इसको भूल जाते हैं। आपको पता है अगर ये कोई आपका रेगुलर हेक्सागन है, ये आपका एक रेगुलर हेक्सागन है, ठीक है। रेगुलर हेक्सागन को अगर आप, रेगुलर हेक्सागन का जो सेंटर है, इस ये आपका सेंटर हुआ, इस सेंटर को सपोज आपने क्या किया, मिला दिया। अब आप अगर ध्यान दें, सेंटर से अगर हम तीन वर्टेक्स को मिलाते हैं तो हमारे सामने तीन पैरेललोग्राम निकल के आ रहे हैं। तीन पैरेललोग्राम, कौन कौन सा तीन पैरेललोग्राम? ओ, सी, डी और ई। फिर बात करें ओ, ए, बी, सी और ओ, ए, एफ और ई। तीन पैरेललोग्राम आपको दिख रहे हैं। पैरेललोग्राम का एरिया आप हमेशा ध्यान रखिएगा एट यूनिट मान के चलते हैं। क्लियर है? हम पैरेललोग्राम का एरिया कितना मान के चलते हैं? एट यूनिट। आइए देखो, ये तो आपके सामने हो गया। अब इसको किस तरीके से हम सिंप्लीफाई करेंगे वो जरा ध्यान देते हैं। आप अगर देखें यहां पे, इसको हमें अगर, अगर हमें इस चीज को ब्रेक करना है तो हम एक काम ये कर सकते हैं, यहां पे एक काम हम ये कर सकते हैं कि सपोज अगर हम इसको इस तरीके से मिलाते हैं, ठीक है, तो अभी क्या आपको कोई बात बनती हुई दिख रही है यहाँ पे? एग्जैक्टली, बिल्कुल बात बनती हुई दिख रही है। क्या दिख रही है वो देखो, अगर हम इन दोनों पॉइंट्स को मिला दें, ध्यान रखिएगा, हम ये हमारा पॉइंट ओ रहा, ओ हमने कहा सेंटर है, ठीक है, हमारा ओ ए, ओ ए और ये बी सी एक पैरेललोग्राम है, ठीक है, ओ ए बी सी एक आपका पैरेललोग्राम है, और ओ ए बी सी जो आपका इसी ओ ए बी सी को हम बाहर निकाल के बना रहे हैं। देखो आपका ओ ए बी सी कुछ इस तरीके से बन रहा है, ये पॉइंट हमारा ओ है, ये पॉइंट हमारा ए है, ठीक है, ओ ये सब सॉरी ये पॉइंट ओ है, यहाँ पे पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है और ये पॉइंट सी है। ओ ए बी सी जो आपको दिख रहा है ये आपका एक पैरेललोग्राम है, और आपने क्या किया है, ओ पॉइंट से आपने इसको इस तरीके से मिलाया है, और ये पॉइंट कौन कौन से हैं आपके, पी और क्यू, पी और क्यू इस तरीके से पॉइंट है। दिख रहा है, एक को आप समझ लेंगे तो बाकी आपको पता है तीन में ब्रेक हुआ है, वो कहानी समझ आ जाएगी। अब ध्यान से ये समझो कि अगर पूरे पैरेललोग्राम का एरिया हम एट यूनिट मानते हैं, आठ यूनिट, तो पूरे पैरेललोग्राम का एरिया अगर एट यूनिट है तो ये बीच वाला पोर्शन कितना रहा, थ्री यूनिट रहा, ठीक है, और ये वाला पोर्शन हमारा कितना रहा, टू यूनिट रहा, ये वाला पोर्शन वन यूनिट रहा, ये वाला पोर्शन भी हमारा टू यूनिट रहा। बात तो बिल्कुल क्लियर दिख रही है, टू टू वन थ्री, बिल्कुल पता है ना। अब आपको पता चल गया कहीं ना कहीं अगर हम पूरे पैरेललोग्राम का एरिया एट यूनिट मान रहे हैं तो ये जो हमारा पी क्यू वाला एरिया निकल के आ रहा है ये हमारा कितना होता है, वन यूनिट। दिख रहा है सबसे साफ साफ दिख रहा है, वन यूनिट होगा पी क्यू वाला, ये ओ, ये जो आपका ओ, ये सॉरी क्यू बी और पी दिख रहा है, ये हमारा वन यूनिट होगा। बस इसी चीज को इस्तेमाल करना है पूरे में, बस ध्यान रखिएगा। जैसे आपने कहा कि ये हमारा सेंटर है, इसको हमने ओ कहा, इस तरीके से हमने मिला दिया, समझ लीजिएगा, उसके बाद देख के आप आंसर करोगे एक लाइन में। हमने इसको आराम से मिलाया यहाँ पे, और जैसे ही हमने इसको यहाँ पे मिलाया, अब इस, हालाँकि इस लाइन को मिलाने की अब आपको जरूरत नहीं है। अगर आपको मेन काम आपका क्या था, इस वाले यूनिट, इस वैल्यू को फाइंड करना, आपको क्या पता चल गया ये वन यूनिट है। कब वन यूनिट है भाई, जब आपका एक पैरेललोग्राम का एरिया एट यूनिट, ठीक है। अब अगर एक पैरेललोग्राम मतलब ओ ए बी सी का एरिया अगर आपने आठ माना है तो पूरा आपका जो हेक्सागन है वो तीन पैरेललोग्राम में ब्रेक हो रहा है ना, तो आठ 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 मिलके टोटल एरिया कितना होगा पैरेललोग्राम का, ट्वेंटी फोर होगा। आप कहोगे जो एरिया आ गया हमारा किसका, ए बी सी डी ई और एफ, ये जो एरिया निकल के आया ये एरिया हमारा कितना आ गया 24। अपनी तरफ से एज्यूम किया, कैसे एज्यूम किया, क्योंकि मैंने माना एक पैरेललोग्राम का एरिया हमारा 8 यूनिट है, तो 8 मल्टीप्लाइड बाई 3 कितना हो गया, 24 यूनिट हो गया। अब अगर आपको 24 दिख रहा है तो आपको पता चला कि ये जो एरिया दिख रहा है वो 1 यूनिट है। क्लियर इतना, मतलब पी बी क्यू का एरिया हमें 1 यूनिट दिख रहा है। ऐसे ही आपको पता चल गया होगा कि सारे के सारे ये क्या होंगे, 1 1 1 ही तो होंगे, ये सारे के सारे हमारे कितने होंगे, 1 1 होंगे। तो 24 में से 24 में से कितना हमको निकालना होगा, 1 2 3 4 5 और 6। 24 में अगर हम 6 यूनिट निकाल दें, ओवरऑल 24 में अगर हम वो ये आपका 6 यूनिट निकाल देते हैं तो फिर बीच का जितना रीजन बना उसका एरिया आ जाएगा।
ये तो होगा 24 में से 6 आप निकाल दो, ये जो आपका छोटा छोटा पार्ट बच रहा है। अगर आप उसको निकाल देंगे तो हमारा बीच का एरिया कितना होगा? आप कहोगे भाई P Q R S T U जो P Q R S R S T और यू का एरिया बचा वो कितना बच गया? 24 माइनस सिक्स मतलब कितना आ गया? 18 यूनिट। और आपको जो रेशियो पूछा है वो A B C D E F मतलब पूरे बड़े वाले से, पूरा पूरा जो बड़ा वाला हेक्सागन है उसमें से, और जो छोटा अंदर वाला हेक्सागन बन रहा है उसमें से आपको रेशियो पूछा है। तो रेशियो कितना बना? छह गुणे चार चौबीस, छह गुणे तीन अट्ठारह, ठीक है? ट्वेंटी फोर रेशियो एटीन मतलब कितना आ गया? फोर रेशियो थ्री के बराबर। क्लियर है? क्लियर अच्छे से? चौबीस में छह घटा दिया, अठारह बच गया। पैरेललोग्राम का कंसेप्ट हमने यूज किया और आपके सामने आंसर रहा। आगे भी यूज होती रहेंगी ये सारी की सारी चीजें। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन में आपको इस टाइप में फ्रेमिंग कर दी गई। आपसे कहा गया कि in the given figure area of ABCD F, आपको मतलब फाइंड क्या करना है, area of ABCD E F पूरा बड़ा वाला हेक्सागन, और एरिया ऑफ एसी जो बीच में आपको छोटा सा ट्रायंगल दिख रहा है। क्लियर है? बस वही एक कंसेप्ट आपको यूज करना है जो आपने अभी अभी सीखा है। ठीक है, हमने कहा कि हमारा जो पूरा पैरेलल, जो हमारा पूरा हेक्सागन है, रेगुलर हेक्सागन, ये रेगुलर हेक्सागन हमारा तीन इक्वल पार्ट में ब्रेक हो रहा है। तीन हमारा किसमें, ये रेगुलर हेक्सागन हमारा तीन पैरेललोग्राम में ब्रेक हो रहा है। कौन सा तीन पैरेललोग्राम? आप कहोगे O C D E, O A F E और ओ ए बी और सी। ठीक है, और हम आपको कहते हैं कि आप एक पैरेललो, पैरेललोग्राम का एरिया एट यूनिट मानो, आठ यूनिट मान लो आप। अब जब आप अगर एट यूनिट मानते हो तो भाई पूरा का पूरा एक पैरेललोग्राम का एरिया अगर आपने आठ यूनिट माना तो इसका मतलब, और ये डायगोनल है, डायगोनल है तो भाई इसका मतलब ये हमारा फोर और फोर में ब्रेक होगा, फोर और फोर में हमने ब्रेक कर दिया। क्लियर है? और सिमिलरली सेम कहानी हर पैरेललोग्राम में अप्लाई हो रही, मतलब ये भी फोर होगा, ये भी फोर होगा, ऐसे ये फोर होगा और ये फोर होगा। अब आप खुद रियलाइज कर लो आपको क्या पूछा गया, सारे एरिया जो बटन है बट रहे हैं वो सब आपके सामने है। आपसे कहा गया बताइए A B C D E F का एरिया, तो आपने कहा भाई टोटल आपको दिख रहा है कितने फोर दिख रहे हैं, भाई आपको छह चार दिख रहे हैं। Overall A B C D E F का एरिया कितना होगा, तो आप कहोगे ये होगा हमारा एरिया ट्वेंटी फोर रेशियो। फिर आपसे पूछा गया भाई बताइए कि जो अंदर ट्रायंगल बन रहा है उसका एरिया कितना होगा, चार चार आठ चार बारह, आपको बारह दिख रहा है, तो ट्रायंगल का एरिया हमारा कितना हो गया, ट्वेल्व हो गया। ट्वेंटी फोर रेशियो ट्वेल्व की बात करें तो हमारा रेशियो कितना आ गया, टू रेशियो वन के बराबर। क्लियर है? तो इस तरीके से हमारा आंसर निकल के आ गया टू रेशियो वन। बहुत छोटे छोटे क्वेश्चन है, बस वही कंसेप्ट आपको पता रहे, तुरंत आप अप्लाई करोगे। ठीक है, ओके, तो बात करते हैं इस क्वेश्चन की जहां पे आपसे कहा जा रहा है इस फिगर में आप अगर देखें तो आपको ए बी डी ई का एरिया, मतलब आपको एक प्रॉपर रेक्टेंगल यहां पे दिख रहा है ए बी डी, है ना। अप्रोच हमारा वही होगा सॉल्व करने का, हम पूरा का पूरा जो हमारे सामने रेगुलर हेक्सागन है उसको हम ब्रेक करेंगे, उसको हम ब्रेक, ब्रेक करेंगे थ्री इक्वल पार्ट में। ठीक है, मतलब रेगुलर हेक्सागन को हमने थ्री इक्वल पार्ट में ब्रेक किया तो हमारे सामने तीन पैरेललोग्राम निकल के आ जाते हैं और ये हमारा पॉइंट रहा ओ, और उसके बाद आपको दिख रहा है कि ओवरऑल ये कितने पॉलीगन बन रहे हैं। तो मेरे प्यारे बच्चे ध्यान दें अगर आप, तो यहाँ पे पैरेललोग्राम ही ओवरऑल बन रहा है। अब एक पैरेललोग्राम का एरिया हमने आपसे क्या कहा, एक पैरेललोग्राम का एरिया आप एट यूनिट मानो, तो अगर आप यहाँ पे इस पैरेललोग्राम में कुछ काम करने की कोशिश करेंगे तो आपका काम नहीं बनेगा, इस पैरेललोग्राम में काम करने की कोशिश करेंगे तो आपका काम नहीं बनेगा, लेकिन जब इस पैरेललोग्राम में काम करेंगे तो आपका काम बन जाएगा। क्योंकि देखो आप एट यूनिट पता है, आपको पता है पूरे पैरेललोग्राम का एरिया आपने एट यूनिट माना है। अब बताओ अगर पूरे पैरेललोग्राम का एरिया अगर आप एट यूनिट मान रहे हो तो आठ ये भी होगा, आठ ये भी होगा और भाई आठ ये वाला भी होगा, तो पूरे A B C D E F का एरिया कितना हो जाएगा, तो तीन आठ मतलब हो गया चौबीस। ठीक है, पैरेललोग्राम का एरिया तो मुझे 24 दिख गया। अब मेरे प्यारे बच्चे एक बात बताओ, अगर हम इस पैरेललोग्राम में देखें तो आप कह रहे हो कि ए ई जो है वो डायगोनल है, और आपको पता है कि एक जो पैरेललोग्राम का डायगोनल होता है वो पूरे पैरेललोग्राम को दो इक्वल पार्ट में ब्रेक कर देता है, है ना। तो दो बराबर हिस्सों में ये बांट देगा इसको। इसका मतलब अगर ये पूरा आठ था तो ये चार होगा और ये भी हमारा चार हो जाएगा। सही है इतना, चार चार बढ़ गया, फोर फोर हो गया। अब आप बताओ अगर ये वाला पार्ट हमारा फोर यूनिट है, ठीक है, तो सारी चीजें जब बराबर है तो ये वाला एरिया भी तो हमारा फोर यूनिट ही होगा। बात समझ पा रहे हो आप, ठीक है। अब अगर ये एरिया भी हमारा फोर यूनिट हुआ, ये एरिया भी फोर यूनिट हुआ, इसका मतलब अगर इस इतने रीजन को हम निकाल देते हैं, पूरे पैरेललोग्राम, पूरे मतलब रेगुलर हेक्सागन जो आपको दिख रहा है, इसमें से अगर इस इतने रीजन को हम निकाल दें तो बीच वाला जो पोर्शन बचेगा वही तो हमारा मतलब एग्जैक्ट रिजल्टेंट वैल्यू होगी। ए बी डी ई का क्षेत्रफल पूछा है तो आप कितना, चौबीस तो पूरा है, चौबीस में कितना निकालेंगे, चार और चार आठ, चौबीस में आप आठ निकाल दो तो कितना बचा, सोलह, मतलब ए बी डी ई का जो क्षेत्रफल आया वो कितना आ गया, सोलह आ गया। इसी का रेशियो लेना था, आठ गुणे तीन चौबीस हुआ, आठ और दूना सोलह हो गया। तो जो रेशियो मेरा निकल के आया वो कितना के बराबर निकल के आ गया, three is to two. Important है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है, और ये वो चीजें हैं जो आपका स्पीड मतलब बढ़ा देंगी। आपको ये कंसेप्ट आपको क्लियर है तो बहुत जल्दी आप आंसर कर सकते हैं। आप देखें कोई जरूरत नहीं आपको फॉर्मूला वगैरह कुछ भी अप्लाई करने की। तो इस तरीके से हम एरिया डिस्ट्रीब्यूशन पे काम कर रहे हैं। बढ़ते हैं हम प्यारे बच्चे नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखते हैं। अगला प्रश्न आपका ये क्वेश्चन देखा जाए, कहा गया कि इस फिगर में पी और क्यू जो है वो पी और क्यू ये इसके मिड पॉइंट है, पी और क्यू मिड पॉइंट हो गए, क्लियर। काम अभी भी वही करना है, तरीका हम सभी जानते हैं। क्या करेंगे भाई, आप तुरंत इस पूरे हेक्सागन को तीन इक्वल पार्ट में ब्रेक करेंगे। ब्रेक हो गया, ये हमारा पॉइंट क्या रहा, ओ, क्लियर। अब आपको दिख रहा है कि अगर हम इसको इसको मिला दें यहाँ पे, ठीक है, इन दोनों को मिला दें, तो अभी अभी हम लोगों ने जाना था अगर ये पूरा आठ यूनिट होता है तो इस इस एक पोर्शन का डिस्ट्रीब्यूशन हम बहुत अच्छे से जानते हैं। कितना, ये टू होगा, ये थ्री होगा, ये वन होगा और ये टू होगा। इस तरीके से हम लोग जानते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चे ध्यान दें, अगर आप इसकी वैल्यू आपको वन यूनिट मिल रही है तो अब इस हिसाब से देखो तो पूरा का पूरा एरिया कितना होगा। आपने इस इतने को कितना माना था, आपने इस इतने को एट यूनिट माना था, तो ये भी एट होगा और ये भी एट होगा। तो पूरे का एरिया जो A B C D E F का एरिया रहा, ए बी सी डी और ई एफ, इसका जो एरिया रहा वो कितना रहा, ट्वेंटी फोर, दिख रहा है आपको ट्वेंटी फोर। और बात करें अगर बी पी क्यू, तो बी पी क्यू का एरिया आपको कितना दिख रहा है, वन यूनिट। बी पी क्यू का एरिया कितना दिख रहा है, बी पी क्यू, इसका एरिया मुझे दिख रहा है वन यूनिट। तो जो रेशियो निकल के आया वो हमारा कितना हो गया, one ratio twenty four, sorry ये हमारा हो गया twenty four ratio one, twenty four ratio one के बराबर, क्योंकि हमने A B C D E F पहले रखा है। क्लियर है? तो हमारे पूरे A B C D E F का एरिया जो होगा वो ट्वेंटी फोर होगा, ठीक है। और जो हमारे बी पी क्यू का एरिया होगा वो कितना होगा, वन यूनिट। क्लियर इतनी कहानी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने, तरीका सारा समझ गए हो, अप्लाई करना मात्र रहेगा। आपसे कहा जा रहा है कि P Q R S S T U जो है ये मिड पॉइंट से किसके, O A, O B, O C, O D, E, O E और ओ एफ के। मतलब इस टाइप में अगर आप देखें ये आपके मिड पॉइंट्स हैं, जो आपकी छोटी छोटी लाइंस दिख रही हैं O A, O B, O C, O D, O E F, ठीक है, इनकी लाइन जो, जो आपको रेखाएं दिख रही हैं उनके मध्य बिंदु हैं। आप क्या करोगे, इनको इस तरीके से मिलाओगे तो ये कहीं ना कहीं इधर भी आपका एक रेगुलर हेक्सागन बन जाएगा।
ऐसे कुछ हुआ, ये भी आपका एक रेगुलर हेक्सागन बना। सवाल ये उठता है कि किस तरीके से हम इसको सिंप्लीफाई करें, है ना। अब आप हम अगर हम लोग इसको अप्लाई करना शुरू करें, किसी एक पर्टिकुलर ट्रायंगल की बात करें, हम किसी एक पर्टिकुलर ट्रायंगल की बात करते हैं, चलो हम इसी ओ ए और बी की बात करते हैं। अगर बात करें ओ ए बी की, आपने कहा कि पी और क्यू मिड पॉइंट है, तो भाई पी क्यू को आप ऐसे मिला दो। अब यहाँ पे हम पूरे को पैरेललोग्राम में ब्रेक नहीं कर रहे हैं, पैरेललोग्राम से बेहतर ऑप्शन आपको ट्रायंगल दिख जाएगा। आप देखो मिड पॉइंट को मिला रहे हो, अगर आप मिड पॉइंट को मिलाते हैं तो आपको पता है अगर इस तरीके से हम ट्रायंगल के तीनों मध्य बिंदुओं को मिलाएँ तो पूरा एरिया हमारा चार बराबर भागों में बढ़ जाता है। यही बात क्लियर है, चार बराबर भागों में बटेगा। इस तरीके से अगर आप देखें तो अब हमें इस इन दोनों लाइंस का काम नहीं है। आप बस इतना देखो कि पूरा एरिया अगर पूरे त्रिभुज का एरिया, पूरे त्रिभुज का क्षेत्रफल अगर भाई चार है तो हमारे ऊपर वाला जो क्षेत्र है उसका क्षेत्रफल कितना होगा, एक, और यहां नीचे कितना बच जाएगा, तीन बच जाएगा। क्लियर है? ये कहानी एकमात्र ट्रायंगल में नहीं, हर एक ट्रायंगल में अप्लाई होगी। इसका मतलब ये जो आपका एरिया होगा ये वन होगा और इधर एरिया थ्री हो जाएगा। ऐसे ये एरिया हमारा वन होगा, ये एरिया थ्री हो जाएगा, और इधर ये एरिया हमारा वन होगा, ये एरिया थ्री होगा, ऐसे ये एरिया वन, ये एरिया थ्री, और यहाँ पे भी एरिया वन और ये एरिया थ्री। आपका आंसर आपके सामने है। आपसे कहा गया बताइए P Q R S T U, मतलब पहले, सबसे पहले तो पूरे वाले बड़े वाले का पूछा गया, तो भाई अगर ये एक ट्रायंगल का एरिया फोर आपने एज्यूम किया है तो छह का इसी तरीके से छह आपको इक्विलेटरल ट्रायंगल दिख रहे हैं, छह बराबर आपको त्रिभुज दिख रहे हैं, ठीक है। तो ये छह गुणे चार कितना हो जाएगा, तो आप कहोगे six multiplied by four A B C D E F का area twenty four ratio twenty four आ गया। बात करें अगर जो आपके अंदर ट्रायंगल दिख रहा है उसका एरिया कितना है, तो भाई ये आपका ट्रायंगल छह बराबर, मतलब कि ये ओवरऑल एरिया आप कैलकुलेट करें तो छह पार्ट आपको दिख रहे हैं, इसका एरिया कितना होगा, सिक्स होगा। तो आपका जो रेशियो निकल के आ गया वो कितना आ गया, फोर रेशियो वन के बराबर। फोर रेशियो वन जो रहा ये हमारा करेक्ट आंसर रहा। तो इस तरीके से आप लोगों ने पॉलीगन की बिल्कुल पॉलीगन कैसे होता है, क्या होता है, इन सारी चीजों के बारे में देखा। साथ ही साथ आपने ये देखा कि भाई पॉलीगन का एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन जो आपके सामने होते हैं, एग्जाम में कौन-कौन से क्वेश्चन किस टाइप के फ्रेमिंग की जाती है, उन सारी चीजों का डिस्कशन आपके सामने रहा। तो मेरे प्यारे बच्चे आज के लिए इतना ही, आपके पॉलीगन में इतना ही। पॉलीगन पे आप प्रैक्टिस करिए। एग्जाम की बात करें तो एग्जाम में इसी टाइप के क्वेश्चन आते हैं, आप टेस्ट सीरीज उठाइए, आप देखिए टेस्ट सीरीज उठाइए, टेस्ट दीजिए, आपको इसी टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे। आप प्रीवियस ईयर्स को, प्रीवियस ईयर्स पे आप क्वेश्चन सॉल्व करिए, आपको इसी टाइप के पॉलीगन के क्वेश्चन देखें। अब आप पे डिपेंड करता है प्रैक्टिस कितनी अच्छी करते हैं, ठीक है। अब कहानी पॉलीगन की इतनी ही रही, आपका ज्योमेट्री पार्ट भी कंप्लीट हुआ, पॉलीगन पार्ट भी कंप्लीट हुआ। अब ये जो फिगर्स हैं इनका जो कैलकुलेटिव वाला पोर्शन होता है वो सारा पोर्शन आपका मेंसुरेशन में होता है, ठीक है। मतलब एरिया, पैरीमीटर, इन सबको कैलकुलेट करने वाला जो पोर्शन होता है वो आपका मेंसुरेशन वाला पार्ट होता है। तो मेंसुरेशन वाला पार्ट भी आप लोग, मेंसुरेशन भी कायदे से आप लोग देखेंगे तो जब, अ, ज्योमेट्री और मेंसुरेशन दोनों आप कायदे से पढ़ लोगे तब आपका पूरा का पूरा ये हिस्सा कवर होता है, ठीक है। तो ज्योमेट्री वाले पोर्शन पे इतना ही, पॉलीगन भी आपका कंप्लीट हुआ। मेरे प्यारे बच्चे अगर ये सेशन, ये सेशन, ये वीडियो गुरु आपको पसंद आ रहा है तो आप इसको शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। अगर आपकी कोई प्रॉब्लम हो रही है तो हमारे टोल फ्री नंबर पे आप उस कंप्लेन को रजिस्टर, मतलब आपकी जो भी प्रॉब्लम है, जो क्वेरी है उसको आप बता सकते हैं, ठीक है। जो भी कमी हो, जो भी आपको दिक्कत लग रही हो उसको सुधार किया जाएगा।
तो मेरे प्यारे बच्चे, आज के लिए इतना ही। तब अगले सेशन में फिर कभी मुलाकात होगी आपसे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Okay, bye bye, take care, have a good day, thank you.